नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका इस वीडियो में। बात करने वाले हैं काफ़ी चर्चित स्टॉक Paras defence के बारे में। देखिए, लिस्टिंग के बाद से स्टॉक के पहले क्वार्टर टू के नंबर्स कंपनी ने अनाउंस किए हैं। आज की डेट में मुनाफा क्वार्टरली 850% का जंप किया है। ये स्टॉक अब रुकेगा नहीं, बहुत ही तगड़े टारगेट और बनेंगे। आगे बढ़ने से पहले छोटी सी रिक्वेस्ट करूंगा आपसे, चैनल पर नए आए हैं, सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया करके अभी कर लीजिए, साथ ही बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लीजिए। इसी तरह के वीडियोस मैं आपके लिए रोज़ रोज़ लाते रहता हूं, आपके ज़रूर काम आएंगे। तो देखिए, ये कंपनी की प्रेस रिलीज देख रहे हैं आप, आज की डेट में इन्होंने नंबर्स अनाउंस किए हैं। तो देखिए, कंसोलिडेटेड बेसिस पे नंबर्स की शीट मैंने कंपनी की ओपन की है, जो कि कैसे रीड करेंगे बताता हूँ आपको। देखिए, जून के नंबर ये हैं पिछले क्वार्टर के, हालांकि कंपनी पिछले क्वार्टर में लिस्टेड नहीं थी, लेकिन अनलिस्टेड कंपनी भी नंबर्स जारी करती है। तो ये पिछले क्वार्टर के हैं और ये इस क्वार्टर के लेटेस्ट सितंबर 2021 के, और इस कॉलम में है पिछले साल के यानी सितंबर 2020 के। अमाउंट सारा इस शीट में जो है लाखों में मेंशन इन्होंने किया है। अब कंपैरिजन करेंगे सबसे पहले क्वार्टरली जून से लेकर सितंबर 21 में कंपनी की टोटल इनकम का। तो यहाँ आप देख सकते हैं चौबीस पॉइंट, माफ़ कीजिए, दो, चौबीस पॉइंट सतहत्तर करोड़ के सामने कंपनी की इनकम करीब करीब डबल से ज़्यादा आई है, जो कि पचास पॉइंट चौंसठ करोड़ की पोस्ट की है। प्रॉफिट फॉर द पीरियड की बात करूं तो देखिए, 95 लाख का मात्र मुनाफा था कंपनी का जून के महीने में, वो आपको जून के क्वार्टर में वो आपको 8.07 करोड़ का मुनाफा आते हुए देखने को मिल रहा है। साथ ही बात करें पीबीटी यानी प्रॉफिट बिफोर टैक्स की, तो यहाँ भी ज़बरदस्त काम किया है। देखिए, एक पॉइंट सैंतालीस करोड़ के सामने दस पॉइंट पचहत्तर करोड़ का मुनाफा है। और टोटल खर्चे अगर कंपनी के बताऊं तो जून के क्वार्टर में किए थे तेईस पॉइंट तीस करोड़ के, वो बढ़कर उनचालीस पॉइंट नयासी करोड़ के हैं। कंपनी के खर्चे भी ज़बरदस्त ग्रो किए हैं, उसके बाद भी मुनाफा कई फोल्ड आपको आते हुए देखने को मिल रहा है। अब कंपेयर करूंगा पिछले साल से सितंबर 20 से सितंबर 21 में कंपनी की टोटल इनकम देखेंगे बत्तीस पॉइंट छब्बीस करोड़ के सामने आई है पचास पॉइंट चौंसठ की, यहाँ भी बढ़त हुई है। प्रॉफिट फॉर द पीरियड की बात करें तो देखिए चार पॉइंट अड़सठ करोड़ के सामने मुनाफा यहाँ भी करीब करीब आपको डबल दिखेगा ईयरली बेसिस पे, जो कि आठ पॉइंट जीरो सात करोड़ का पोस्ट किया गया है। पीबीटी की बात करें चार पॉइंट चार पॉइंट छियासठ करोड़ के सामने आए हैं दस पॉइंट पचहत्तर करोड़ का। और खर्चे देखेंगे तो यहाँ भी काफ़ी जंप किए हैं, सत्ताईस पॉइंट साठ करोड़ से बढ़कर आए हैं उनचालीस पॉइंट नयासी करोड़ के। अब देखिए स्टॉक काफ़ी कॉस्टली है, आपको रेट पता होगी शायद आई थिंक साढ़े सात सौ आठ सौ का प्राइस होगा, अभी डेली चार्ट देखेंगे। लेकिन ईपीएस देखेंगे कंपनी का तो काफ़ी बढ़ते हुए देखने को मिलेगा, बत्तीस पैसे से बढ़ के दो पॉइंट साठ रुपये का आया। और पिछले साल से देखेंगे तो एक रुपये छप्पन पैसे से बढ़कर दो रुपये साठ पैसे, यानी ईपीएस में भी दमदार उछाल है। तो देखिए Paras defence का डेली चार्ट मैंने ओपन किया है। डेली चार्ट में लिस्टिंग के बाद से ही स्टॉक ने क्या कमाल किया है वो बताने की जरूरत नहीं है, सबको पता है वो बात। तो देखिए स्टॉक ने हाइज लगाए थे करीब करीब 1250 के, वहाँ से बहुत तेज़ी से स्टॉक गिरा है। चलते वक्त भी इन्होंने ऊपर अपर सर्किट लगाए थे और गिरते हुए भी लोअर सर्किट को हिट किए थे। अब देखिए कल की डेट में स्टॉक चलना स्टार्ट करेगा, मुझे लगता है आपको हो सकता है यहाँ पे पाँच परसेंट का सर्किट देखने को मिल सकता है अच्छे नतीजों के दम पे।
और साथ ही साथ आगे के टारगेट एक्सपेक्ट करिए तो आपको आने वाले कुछ ही महीनों में यहाँ पे हज़ार के टारगेट अगेन देखने को मिल सकते हैं। किसी का व्यू अगर लॉन्ग है, मीडियम है, मतलब मिनिमम छः से आठ महीने से लेके अधिकतम कितने भी कई साल आप होल्ड करना चाहते हैं तो ये प्राइस भी बाय करने के लिए बुरा नहीं है, काफ़ी अच्छी कंपनी है। और किसी ने नीचे अगर बाय कर रखा है या किसी को आईपीओ अलॉटेड है, अभी तक बेचा नहीं है, तो भैया इसको होल्ड कर लेना। चार डिजिट में स्टॉक दोबारा जाएगा, जैसा कि आपने देखे दमदार नतीजे आए हैं। चलिए बात कर ली इस वीडियो में Paras defence के बारे में। वीडियो अच्छा लगा इसको लाइक जरूर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना, बेल आइकन को प्रेस करना और साथ ही साथ कमेंट करके बताना अगर आपने शेयर्स होल्ड किए हुए हैं। धन्यवाद।